हिंदू शास्त्र के मुताबिक हर महिने के कृष्ण पक्ष की चतुर दशी को मासिक शिवरात्री मनाई जाती है। हिंदू धर्म में शिवरात्री का विशेश महत पमाना गया है। ऐसी मानिता है कि शिवरात्री के दिन भागवान शिव की विधी विधान से पूजा करने से आपकी सभी मनुकामनाय पून होती है। आपको बता दे कि मासिक शिवरात्री का मतलब होता है वो शिवरात्री जो हर महिने मनाई जाती है। हिंदू पंचांग के मुताबिक कहा जाता है कि चिर काल में फालगुन महा के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी तिथी पर महादेव और माता पारवती का विवाहा हुआ था और दोनों पर्णय सूत्र में बंधे थे जिसके बार हर साल पालगुन मास में महा शिवराती मनाई जाती है और साथ ये हर महिने की कृष्ण पक्ष की चतुरदशी को महा देव के भट्य मासिक शिवराती मनाते हैं इस दिन भट्य भगवार शिव और माता पारवती के लिए व्रत रखते हैं ऐसा माना जाता है कि इस को विवाहित और आविवाहित दोनों ही महिलाएं कर सकती हैं मानिता है कि आविवाहित कन्याओं को शिवराती का व्रत करने से शीक्र विवाह के योग बनते हैं और जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा है उन्हें शिवराती का व्रत रखने की सलहा दी जाती है इसके साथ अच्छा बर्प्राप्ति के लिए भी कन्याई शिवरात्री का व्रत रखती हैं। तो चलिए जानते हैं, गब है मार्ग शीष महिले की मासिक शिवरात्री और शुब मुहृत साथी पूजा विधी भी आपको बताते हैं। इसके बाद अपने पूजा घर में चौकी पर लाखती हैं। जाल या सफेद वस्त्र बिछाएं, महादेव और माता पार्वती की प्रतिमा उसके उपर स्थापित कर दें। या फिर आप चित्र भी रख सकते हैं। फिर पंचोक चार के साथ विधी विधान से भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करें। साथी पूजा में भांग, मदार के फूल, सपेद रण के फूल, धतुरा और अक्षत भगवान को अर्पित करें। और शिवलिंग पर पंचाम रिस्पे अभिशेकर बेल पत्र भी तढ़ाएं। पूजा के बाद आर्पि करें।